आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दर्शकों, सावन का मंगलवार, यदि आपके जीवन में कोई समस्या है या फिर आपका व्यापार ठीक नहीं चल रहा है, नौकरी में परेशानी है, घर में पारिवारिक कलेश बना रहता है, आपकी कड़ी मेहनत के बावजूद भी आपको उसका फल प्राप्त नहीं हो रहा है, ऐसी परिस्थिति में आप इस सावन के महीने में भगवान शिव को प्रसन्न कर सकते हैं और अपनी मनोकामना को पूर्ण कर सकते हैं। आज मैं आपके लिए एक अचूक सा उपाय लेकर आई हूँ, जिसे यदि आप करते हैं तो आपके जीवन की समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होगी। बहुत ही सरल सा उपाय है। आपको क्या करना है, आपको एक लोटा जल लेना है। आप शुद्ध जल ले लें, अपने घर से ताज़ा जल ले लें। सुबह के समय ही इस उपाय को कर सकते हैं और शाम में भी कर सकते हैं। सुबह से लेके शाम के बीच कभी भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। एक लोटा जल ले लें, उसमें थोड़ा सा आप दूध डाल लें, कच्चा दूध एक से दो चम्मच आप उसमें दूध डाल लें और उसमें आपको थोड़े से काले तिल डालने हैं, थोड़े से काले तिल डाल लें, थोड़ा सा हरा मूंग डाल लें और थोड़ा सा आप उसमें गुड़ का टुकड़ा डाल लें। अब आपको इस कलश को पूरे घर में घुमा लें, आप अपने पूरे घर में इसे घुमा लें और फिर शिव मंदिर जाना है। साथ में आपको एक दीपक भी लेकर जाना है। आप दीपक तैयार कर ले, आप मिट्टी का दीपक भी ले सकते हैं या आटे का दीपक भी आप ले सकते हैं। अब आपको शिव जी के मंदिर जाना है और शिव जी के मंदिर जाकर आपको सबसे पहले जो कलश आप लेकर गए हैं उस कलश का धीरे धीरे जल शिवलिंग पर अर्पित करना है और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का स्मरण करना है। उसके बाद आप अपने मन की बात बाबा भोलेनाथ से कहें और जो आप दीपक लेकर गए हैं, दिया लेकर गए हैं, वह शिवलिंग की चौखट, जो चौखट बनी होती है शिवलिंग के आसपास, वहां पर आपको दीपक जलाना है और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का स्मरण करना है। बाबा भोलेनाथ से अपनी मन की बात कहें, आपके इस सावन माह में मनोकामना अवश्य ही पूर्ण होगी। मैं आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट करें, कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय हर हर महादेव लिखें। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें। धन्यवाद।